दोस्तों NPCI की तरफ से एक न्यू सर्विस को लॉन्च कर दिया गया है जिसका काफ़ी दिनों से इंतजार था। अब आप लोगों को अपने बैंक अकाउंट में आधार डीबीटी प्लस NPCI को लिंक करवाने के लिए किसी भी बैंक में जाने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग घर बैठे ही अपने बैंक अकाउंट में डीबीटी को लिंक कर सकते हैं। और इसी के साथ में अगर आप लोगों को अपने बैंक अकाउंट से डीबीटी को हटाना है तो आप लोग यहाँ पर डी सीडिंग भी कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन ऐड कर दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सीडिंग का और दूसरा है डी सीडिंग का। इतना ही नहीं दोस्तों, आप लोग यहाँ पर अगर आप लोगों का अकाउंट किसी और बैंक में है और आप लोगों का NPCI प्लस डीबीटी उस बैंक में लिंक है तो आप लोग उस बैंक से दूसरे बैंक में भी लिंक कर सकते हो। जैसा कि यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन है फ्रेश सीडिंग। इसका मतलब यह है कि आप लोग अपने नए अकाउंट में आधार डीबीटी को पहली बार लिंक कर रहे हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद में दूसरा ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा movement with in the same with another account, यानी कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके एक ही बैंक में दो या दो से अधिक अकाउंट होते हैं तो वो लोग एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में NPCI प्लस डीबीटी को लिंक करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके कर सकते हैं। इसके बाद में तीसरे ऐसे लोग होते हैं जिनका अकाउंट किसी दूसरी बैंक में होता है और वो लोग चाहते हैं कि उस बैंक में जो हमारा डीबीटी लिंक है उससे हट जाए और दूसरे किसी बैंक अकाउंट में लिंक हो जाए, तो उन लोगों को यहाँ पर तीसरा वाला ऑप्शन भी मिल जाता है। तो तीनों ही ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे और अगर आपको डी सीडिंग करना है तो डी सीडिंग का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाएगा। दोस्तों ये जो NPCI का ये वाला लिंक है ये अभी जल्द ही पोर्टल पर अपडेट किया गया है और ये सर्विस अभी जल्द ही लॉन्च की गई है। तो आप लोगों को किस तरह से ऑनलाइन ही अपने बैंक अकाउंट में आधार NPCI को लिंक करना है, इस वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप लोगों को करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आप लोगों को पहला लिंक दे दूंगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप लोग डायरेक्ट ही इस वाले पोर्टल पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने आधार नंबर को यहाँ पर डालना है और इस कैप्चा कोड को डाल करके Check Status वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपके आधार कार्ड में डीबीटी प्लस NPCI link है या फिर नहीं है, और अगर है तो कौन से बैंक अकाउंट में आधार डीबीटी लिंक है। तो आधार नंबर और कैप्चा फिल करने के बाद में जैसे ही Check Status वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है और इसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इसके बाद में यहाँ पर आपका पूरा स्टेटस देखने को मिल जाएगा। आधार नंबर के लास्ट के फोर डिजिट आ जाएंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैपिंग स्टेटस, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में Aadhaar DBT plus NPCI link है या फिर नहीं है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो इनेबल्ड फॉर डीबीटी। यहाँ पर कब लिंक हुआ था तो वो डेट भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ यहाँ पर आप लोगों को स्टेटस भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाएगा कि कौन सी बैंक में आपका Aadhaar DBT plus NPCI link है। बैंक का नाम के जस्ट सामने यहाँ पर आपकी बैंक का पूरा नाम देखने को मिल जाएगा। अब आप लोग अगर इस बैंक से चेंज करना चाहते हैं या फिर आप लोग दूसरे किसी बैंक में लिंक करना चाहते हैं या फिर आप डी सीड करना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस भी जान लीजिए। यहाँ पर आप लोगों को अब मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूसरा एक लिंक दे दूंगा, उस पर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग वाले पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने आधार नंबर को यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद में आपको ये सिलेक्ट करना है कि आप अपने बैंक अकाउंट में आधार सीडिंग करना चाहते हैं या फिर डी सीडिंग करना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर डीबीटी को लिंक करना चाहते हैं इसलिए हम सीडिंग वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। और अब आप लोगों को यहाँ पर अपने बैंक का नाम सिलेक्ट कर लेना है कि आप कौन सी बैंक में आधार डीबीटी को लिंक करना चाहते हैं। सिलेक्ट बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको अपने बैंक का नाम टाइप करना है, बैंक आ जाएगी। जैसे कि हमने बैंक ऑफ बड़ौदा को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को सीडिंग टाइप को सिलेक्ट करना है। तीनों ही ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि अगर आप लोगों को फ्रेश सीडिंग करनी है तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपको एक बैंक से दूसरे बैंक अकाउंट में लिंक करना है तो आपको तीसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इसी तरह से अगर आपको सेम बैंक में दूसरे अपने अकाउंट में आधार सीडिंग करनी है तो आपको सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हमें यहाँ पर फ्रेश सीडिंग करनी है इसलिए हमने यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। अब आप लोगों को यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट नंबर को एंटर करना है, जिस भी बैंक अकाउंट में आप लोग आधार प्लस डीबीटी को लिंक करना चाहते हैं। यहाँ पर आप लोगों को दोबारा से अपने उसी बैंक अकाउंट नंबर को फिल कर देना है। और अब आप लोगों को यहाँ पर इस बॉक्स पर टिक लगा देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर भी आप लोगों को कुछ इस तरह से टिक लगा देना है। इसके बाद में यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और इसके बाद में आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको फिल करके सबमिट कर देना है। और जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपकी जो रिक्वेस्ट है वह आपके बैंक में ऑनलाइन ही पहुंच जाएगी। और रिक्वेस्ट को पहुंचने के बाद में आपको यहां पर 24 से 48 घंटों तक वेट कर लेना है। 24 से 48 घंटों के अंदर ही आपके बैंक अकाउंट में डीबीटी प्लस NPCI ऑनलाइन ही लिंक कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों यहां पर NPCI की तरफ से जो न्यू सर्विस लॉन्च की गई है, यहां पर अभी भी आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। आप जैसे ही सिलेक्ट बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अभी आप लोगों को सभी बैंक्स के नेम देखने को नहीं मिलेंगे। अभी कुछ ही बैंक्स यहाँ पर ऐड किए गए हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और जल्द ही यहाँ पर धीरे धीरे सभी बैंक यहाँ पर ऐड कर दिए जाएंगे। तो जैसे कि अगर आपका अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में है या फिर इंडियन ओवरसीज बैंक में है, कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक में है, तो आप लोग इसमें ऑनलाइन ही NPCI प्लस डीबीटी को लिंक कर सकते हैं। बाकी और अगर आपका किसी बैंक में अकाउंट है तो उसकी सर्विस इसमें लॉन्च नहीं की गई है। धीरे धीरे और भी बैंक के नाम यहाँ पर ऐड कर दिए जाएंगे।